हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। कैसे हैं आप सब लोग? आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Bird Dreams. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों आज लेकर आया हूं संडे टॉप क्वेश्चन आंसर की वीडियो, Bird से रिलेटेड आपके सवालों के जवाब। तो दोस्तों सभी भाइयों के सवालों के जवाब देने की मैंने पूरी कोशिश की है, तो अगर आपका सवाल थोड़ा लेट आता है तो वीडियो को पूरा देखें, आपके भी सवालों के आंसर सभी के मैंने दिए हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन पूछा है विक्रांत भाई ने, कहते हैं भाई मेरी Budgies मटकी नहीं सिलेक्ट कर रही है, कभी कोई मटकी में जा रही है कभी दूसरी मटकी में, चार पाँच दिन हो गए हैं ऐसा करते, आंसर देना भाई। तो देखिए विक्रांत भाई, आपकी जो फीमेल है वो मटकी सिलेक्ट करने के प्रोसेस में है। फर्स्ट ब्रीड होती है तो फीमेल मटकी सिलेक्ट करने में काफ़ी टाइम लगा देती है, तो वो अभी मटकी को चूज़ कर रही है कि किस मटकी में उसको अंडा देना है। तो थोड़ा सा आप वेट करें चार पाँच दिन और, जब वो मटकी सिलेक्ट कर लेगी तो उसमें वो एग ले करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है रंजीत सिंह भाई ने, ये कहते हैं भाई मेरे केज में तीन पेयर है, मेल फीमेल कंफर्म है, मैंने तीन मटकी भी लगा दी मगर एक मादा तीनों मटकी में जा रही है और किसी और पेयर को जाने नहीं दे रही है, कोई उपाय बताएं। देखिए रंजीत सिंह भाई, कोई कोई फीमेल ऐसी होती है जो दूसरी फीमेल्स को मटकियों में नहीं जाने देती है, तो आपकी ये फीमेल भी उसी तरह की है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके यहाँ ब्रीड हो तो या तो इस फीमेल को इस पेयर के साथ आप अलग केज में रखें, या फिर दूसरे जो आपके दो पेयर अलग हैं जो इसके साथ हैं उनको आप अलग केज में रखें, वरना ये वाली फीमेल जो है दूसरे पेयर को ब्रीड नहीं करने देगी। अगला सवाल पूछा है कुणाल मॉन्डेल भाई ने, ये कहते हैं क्या Bajri तोतों से कोई भी मेडिसिन यूज़ ना करा के नेचुरली ब्रीड ले सकते हैं? हमारे यहाँ समुद्री झाग नहीं मिलता है, कैल्शियम ब्लॉक दिया हूँ केज में और मैंने Birds को मैटिंग करते हुए दो दफ़ा देखा है। देखिए कुणाल भाई, बिल्कुल आपका बहुत अच्छा सवाल है। Budgies Parrot से आप बिना कोई मेडिसिन दिए भी नेचुरल तौर पर ब्रीड ले सकते हैं। आप उनको अच्छी डाइट दें, उनकी अच्छी केयर करें तो कोई मेडिसिन की ज़रूरत नहीं है, Birds फिर भी ब्रीड कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है लव Birds भाई ने, ये कहते हैं भाई मेरी फीमेल की नोज़ ब्राउन हो गई है, मेल मैटिंग करना चाहता है लेकिन फीमेल मेल को मारती है। देखिए आपकी फीमेल अभी ब्रीडिंग के मूड पर नहीं है, तो थोड़ा सा आप जो है प्राइवेसी दे दें अपने Bird को और मटकी वगैरह अच्छे से लगाएं, दो तीन एक्स्ट्रा मटकी लगाएं, अच्छे साइज़ की ऊंचाई पर मटकी लगाएं, तभी फीमेल जो है ब्रीडिंग के मूड पर आएगी और वो मेल को मैटिंग करने देगी।
अगला सवाल पूछा है शेख मोइन भाई ने, ये कहते हैं भाई मेरी फीमेल दो हफ्ते से मटकी में जा रही है और वो घंटों बैठी रहती है, मगर मेल को मैटिंग नहीं करने देती है, क्या करूं? देखिए शेख मोइन भाई, आपकी फीमेल मटकी में बैठी रहती है तो वो बहुत जल्दी ही अंडे देने वाली है। हो सकता है कि मैटिंग हो भी रही हो तो आपने देखा ना हो, कभी-कभी पता नहीं चल पाता मैटिंग कब हो रही है। कभी फीमेल मैटिंग करने देती है मेल को, कभी मैटिंग नहीं भी करने देती है। तो ज़रूर मैटिंग हो रही होगी फीमेल की और अंडे भी बहुत जल्दी आएंगे आपकी फीमेल के। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है शुभ जोशी राना यारा भाई ने, ये कहते हैं भाई मेरे बर्ड्स ने दो एग दिए थे पर दोनों फोड़ दिए, फिर दो दिन बाद फिर दो एग दिए, अभी नहीं फोड़े, भाई बता सकते हो पहले वाले एग क्यों फोड़े? जी भाई बिल्कुल, आपके जो पहले दो एग टूटे हैं वो आपने मटकियों में चेक किया होगा, एग्स वगैरह को आपने मटकी में जाकर झांक कर देखा होगा, जिसकी वजह से Bird डिस्टर्ब हो जाते हैं और वो अपने अंडों को तोड़ देते हैं। तो आप आगे से ध्यान रखें, अपने बर्ड्स के एग्स को चेक ना करें, थोड़े दिन तक आप मटकियों में ताक झांक ना करें, वरना आगे भी आपके बर्ड्स एग्स को तोड़ सकते हैं। अगला सवाल पूछा है रमन सिंह भाई ने, कहते हैं भाई मेरे पास दो पेयर हैं, एक पेयर फुल एडल्ट है और एक की फीमेल एडल्ट है, मेल पट्ठा है, क्या वो दोनों पेयर बनाएंगे? देखिए रमन भाई, पेयर बनाने के लिए हमेशा मेल का बड़ा होना ज़रूरी होता है, या तो मेल और फीमेल की एज बराबर हो तब पेयर लगता है, या फिर मेल बड़ा हो तब पेयर लगता है। आपका मेल छोटा है तो पेयर लगना थोड़ा मुश्किल होगा। अगला सवाल पूछा है जसप्रीत सग्गू भाई ने, ये कहते हैं ब्रो मेरे एक पेयर है, Bajri फीमेल की नोज़ ब्राउन है बट मेल फीमेल में इंटरेस्ट नहीं दिखा रहा है, जबकि फीमेल मैटिंग करना चाहती है, क्या करूं, प्लीज़ रिप्लाई। देखिए जसप्रीत भाई, आपकी फीमेल बिल्कुल ब्रीड के लिए रेडी है, आपका मेल में कमी है तो आप कोई एक अच्छा सा मेल लेकर थोड़ी बड़ी एज का मेल उस फीमेल के साथ छोड़ दें तो बहुत जल्दी पेयर लगा लेगी वो फीमेल और आपके यहाँ बहुत जल्दी ब्रीड भी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है अभिया अरशद व्लॉग्स, इनका कहना है फिंचेस के ज़्यादा एग्स की क्वांटिटी और फर्टिलिटी के लिए क्या करें, मैं इनको सॉफ्ट फूड, ग्रिट और कैल्शियम सिरप देती हूँ। देखिए आपको एक विटामिन का सिरप और देना है साथ में अपने फिंचेस को, जिससे कि उनकी एग्स की फर्टिलिटी बढ़ेगी और एग्स की क्वांटिटी बढ़ेगी। इसके साथ में आपको अपने फिंचेस को वीक में एक दो बार ग्रीन फूड भी खिलाना है, पालक और धनिया वगैरह।
अगला सवाल पूछा है वंश मुंडे भाई ने, ये कहते हैं भाई मेरे पास दो पेयर हैं पर चारों के भी नोज़ ब्राउन है, क्या वो फीमेल हैं? देखिए चारों फीमेल हैं आपकी वंश भाई, तो आप ऐसा करें उनके साथ चार मेल और लाकर छोड़ दें तो बहुत जल्दी उनके पेयर लग जाएंगे और ब्रीड भी स्टार्ट हो जाएगी आपके यहाँ। अगला सवाल पूछा है एम के मीना जी, इनका कहना है सर जी मेरे पास एक पेयर है वो ब्रीड नहीं कर रहा है, क्या करूं, प्लीज़ रिप्लाई। देखिए एक पेयर काफ़ी मुश्किल से ब्रीड करता है, तो आप ऐसा करें दो तीन पेयर और लाकर इस पेयर के साथ छोड़ दें, थोड़ा सा प्राइवेसी दें, Bird डिस्टर्ब ना हो और अच्छी डाइट दें, साफ़ सफाई का ख्याल रखें, तो आपके यहाँ पर भी ब्रीड होगी। अगला सवाल पूछा है सरीम सैफ़ी भाई ने, कहते हैं भाई मेरी मादी कच्चे अंडे दे रही है, क्या करूं? देखिए भाई आपकी फ़ीमेल के अंदर विटामिन्स वगैरह की कमी है, तो आप एक विटामिन का सिरप लाकर विटामिन का एक कोर्स कराएं अपने बर्ड्स को। साथ ही साथ आप ग्रीन फूड खिलाएं, वीक में दो बार आप अपने बर्ड्स को एक दिन पालक एक दिन मेथी ज़रूर खिलाएं, जिससे कि उनके अंदर जो विटामिन्स की कमी है वो पूरी हो जाएगी, तब उनके एग्स जो निकलेंगे वो फर्टाइल होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है बिपिन बिहारी नायक भाई ने, ये कहते हैं भाई I am giving boil rice every day in the week, any problem? देखिए बिपिन भाई अगर आप रेगुलर बॉयल राइस खिलाएंगे बर्ड्स को तो उनके अंदर चर्बी लग सकती है, फीमेल को चर्बी आ सकती है। साथ ही साथ जो मटकियों में चिक्स होते हैं ज़्यादा सॉफ्ट फूड खाने से उनको मोशन भी लग सकते हैं, तो आप वीक में केवल दो बार ही बॉयल राइस दें अपने बर्ड्स को। अगला सवाल पूछा है एस ए पी Pets भाई ने, ये कहते हैं नमस्ते सर, मेरे पास Budgies का एक पेयर है, मैं एक न्यू पेयर लाने वाला हूँ, क्या मैं पट्ठे लूँ या एडल्ट लूँ, प्लीज़ रिप्लाई सर। देखिए आप पट्ठे लेकर आएँ, एडल्ट ना लाएं, पट्ठे लेकर आएँ, लेकिन आप एक बात का ख्याल रखें, लाते के साथ ही आप मटकी ना लगाएं, पट्ठों को तीन चार महीने का आप रेस्ट दें, उनको तीन चार महीने तक बिना मटकी के ही अपने यहाँ रखें। जब वो ब्रीडिंग की एज पर आ जाएंगे उसके बाद ही आपको मटकी लगानी। अगला सवाल पूछा आसिफ सैयद भाई ने, ये कहते हैं भाई मेल मैटिंग करते वक्त गिर रहा था, गर्मी बढ़ चुकी थी, मैंने मटकियाँ निकाल दी और केज को ठंडी जगह पर रख के मैंने ठीक किया, अगस्त में मटकियाँ लगाऊं तो मैटिंग कर पाएगा और कितना टाइम लेगा सीखने में? देखिए आसिफ सैयद भाई, आपने मटकियाँ निकाल दी, गर्मी होने की वजह से आपने ठीक किया, लेकिन आपने केज की जगह को चेंज किया है तो Bird इससे डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो आप कोई ऐसी जगह सेट कर दें जहां पर ना तो ज़्यादा गर्मी हो ना ठंड हो, बार बार केज की जगह को चेंज ना करें। और मेल आपका अगस्त में जब आप मटकियां लगाएंगे तब तक मैच्योर हो चुका होगा, तो वो बहुत जल्दी ही मैटिंग करने लगे।
अगला सवाल पूछा है जुमारुद्दीन खान भाई ने, ये कहते हैं कैल्शियम ब्लॉक कैसे बनाएं, सिंपल एडवाइस। देखिए कैल्शियम ब्लॉक बनाने के लिए आपको पीओपी लेनी है, प्लास्टर ऑफ पेरिस, और उसको आपको एक प्लास्टिक के डिस्पोजेबल ग्लास के अंदर मिक्स करके पानी में उसके अंदर डाल देना। जब वो सूख जाए तो उस ग्लास को आप काट कर कैंची से निकाल दें और आप उसको अपने बर्ड्स को दे सकते हैं। अगला सवाल पूछा है इनवाइस गेमिंग भाई ने, ये कहते हैं सर मेरे Budgies खाने में सिर्फ कंगनी ही खाते हैं, चावल रोज़ देता हूँ मगर खाते नहीं हैं, जैसे देता हूँ सुबह को वैसे ही रहते हैं और मेल झोल भी बिल्कुल नहीं है, और मैंने तीन मटकियाँ लगाई हैं, देखते भी नहीं हैं उनकी तरफ, अब गर्मी में कैसे रखना है, ग्रीन फूड भी नहीं खाते आठ महीने से, बट रिज़ल्ट भी कुछ नहीं है। तो देखिए भाई, आप जो है अपने बर्ड्स को जो है ग्रीन फूड और ये सॉफ्ट फूड खिलाने की आदत डालें। इसके लिए आपको करना ये है कि रात को केज में से आपको सीड मिक्स निकाल लेना है, चार पाँच घंटे उनको भूखा रखकर सुबह को आपको उन्हें सॉफ्ट फूड देना है। इस तरह से रेगुलर आप करेंगे तो उन्हें सॉफ्ट फूड खाने की आदत भी हो जाएगी। साथ ही साथ आपको अपने बर्ड्स को थोड़ा डिस्टर्ब नहीं करना है, प्राइवेसी देनी है और थोड़ा टाइम का वेट करें तो आपके बर्ड्स भी ब्रीड ज़रूर करेंगे। अगला सवाल पूछा है सुहेल अली भाई ने, कहते हैं सर मेरे पास पांच पेयर हैं, उसमें से एक पेयर मैटिंग कर रहा था बट अब एक हफ्ते से नहीं कर रहा है, क्या वजह है sir, please reply from Suhail. देखिए सुहेल भाई, आपके बर्ड्स मैटिंग कर रहे थे तो शायद उनको किसी वजह से डिस्टरबेंस हुआ है, या तो आपने डिस्टर्ब किया है या किसी और वजह से आपके Bird डिस्टर्ब हो गए हैं जिसकी वजह से अब वो मैटिंग नहीं कर रहे। तो थोड़ा सा प्राइवेसी दें, तीन साइड से केज को कपड़े से कवर कर दें, तो उसके बाद जब Bird डिस्टर्ब नहीं होंगे तो दोबारा मैटिंग शुरू कर देंगे। अगला सवाल पूछा है चिन्मय रंजन भाई ने, कहते हैं भाई मैंने तीन चिक्स को हैंड फीडिंग करा रहा हूँ और वो चिक्स कितने दिन के होने से सेल्फ फीड करेंगे? देखिए पैंतीस दिन के हो जाएंगे चिक्स तो वो खुद ही सेल्फ दाना खाने लगेंगे, तो पैंतीस दिन तक आपको वेट करना है। अगला सवाल पूछा है रमेश साहू भाई ने, कहते हैं thanks भाई, आपकी टिप से मेरे Bird ब्रीड की और वो बच्चे भी निकले। भाई मेरी एक फीमेल लगातार तीन दिन मैटिंग की है और मैटिंग करते दस दिन हो गए हैं, लेकिन वो एग ले नहीं की है, उसने चर्बी लगी हुई है, पेट फूला हुआ है, तीन मटकी में जा रही है, वो क्या वो ब्रीड करेगी या फिर एग बाइंडिंग हो जाएगी, क्या बताओ? देखिए जिस फीमेल को चर्बी लग जाती है रमेश भाई, वो कभी ब्रीड नहीं करती, तो मैटिंग होती रहेगी लेकिन एग्स नहीं आएंगे किसी भी मटकी में, और ना ही उसकी एग बाइंडिंग होगी, ना ही वो फीमेल कभी भी ब्रीड करेगी।
अगला सवाल पूछा है तबस्सुम शेख, इनका कहना भाई मेरे Birds को आठ महीने से ना मैटिंग कर रहे हैं ना ब्रीडिंग कर रहे हैं, क्या करूं, प्लीज़ रिप्लाई। देखिए आपके Birds को आप थोड़ा सा प्राइवेसी दें, डिस्टर्ब ना करें, अच्छी डाइट दें और उसके साथ साथ अगर आपके Birds कम हैं तो उनके साथ थोड़े से Birds लाकर और छोड़ें तो आपके यहाँ पर भी ब्रीड हो जाएगी। अगला सवाल पूछा है अब्दुल करीम भाई ने, ये कहते हैं मेरे Budgies की फीमेल मटकी में जाकर बैठी रहती है, वो कब तक एग दे देगी, प्लीज़ आंसर। देखिए अब्दुल करीम भाई, जब फीमेल काफ़ी काफ़ी टाइम तक मटकी में बैठी रहे तो आपको समझ जाना चाहिए कि वो बहुत जल्दी अंडे देने वाली है, तो आपके यहाँ आठ से दस दिन बाद एग ज़रूर आ जाएंगे। अगला सवाल पूछा है प्राइम मिनिस्टर ऑफ भिखारी भाई ने, ये कहते हैं मेरे Budgies की पहली ब्रीड है, फीमेल की सिरी हल्की ब्राउन और सफ़ेद है, ब्लू है, मैटिंग करेगी। देखिए आपकी फीमेल ब्रीडिंग के मूड पर आ रही है, बहुत जल्दी ही मैटिंग भी हो जाएगी, लेकिन आपको इस बात का ख्याल रखना है Bird डिस्टर्ब ना हो, Bird को थोड़ा सा आप प्राइवेसी दें। अगला सवाल है राजेश राजेश भाई का, ये कहते हैं भाई एक जोड़ा Budgies Parrot ब्रीड करेंगे। देखिए राजेश भाई एक पेयर भी ब्रीड करता है लेकिन बहुत मुश्किल से ब्रीड करता है, तो आप चाहते हैं अगर जल्दी आपके यहाँ ब्रीड हो जाए तो दो तीन पेयर और लाकर छोड़ें उनके साथ। अगला सवाल पूछा है कृष्णा गोल्डन Budgies भाई ने कि भाई मेरी फीमेल की सिरी ब्राउन हो गई है, पाँच छः दिन पहले मैटिंग भी हुई थी, बार बार और मटकी में भी जा रही थी, उसका मेल की डेथ हो गई है, मैं अब क्या करूं। देखिए भाई आप उसके साथ फीमेल के दूसरा मेल छोड़ सकते हैं, वो दूसरे मेल के साथ पेयर लगा लेगी और कुछ दिन बाद दोबारा ब्रीड कर देगी।